आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download Now इस Question में आपसे कहा गया है इन Non-Cyclic Photophosphorylation जो हमारी Non-Cyclic Photophosphorylation होती है Electrons from P680 P680 से Enter करते हैं Electron Transport Chain में और पास किये जाते हैं किसको तो देखी जो हमारा Reaction Center होता है P680 P680 से जो जो एलेक्टरोन आते हैं और वो किसको पास होते हैं तो यह जो एलेक्टरोन से यह देता है Fear of Highting को Fear of Highting से जाते हैं हमारे Plastic Venon को तो ऐसे करते करते हैं हमारे Electrons कहां पहुच जाते हैं P700 में P700 में P680 से तो यह क्या है Photosystem Second और यह क्या है Photosystem One तो अगर Electron हमारे यहां से Excite होगर के वहाँ जा रहे हैं तो यह Higher Energy है Higher Energy Level पे है और यह Lower Energy Level पे है Lower Energy Level पर है और अगर यहां Electron एक बार चला जाता है तो वह वापस इसके पास नहीं आता है यह इस Electron की कमी कहां से पूरा करते हैं H2O की Lysis से तो यहां पे से 2 Electron यहां जाते हैं तो हमारे इलेक्ट्रोन फ्लो है वो कैसे होता है और वो किसको पास होते है एक Lower Energy Level को That is the Reaction Center P700 जो हमारे इलेक्ट्रोन से वो एक Lower Energy Level को पास होते है जो है P700 पोटर सिस्टम 1 तो हमारे फिर्स्ट उप्षिन जो है वो करेक्ट है बागी के उप्षिन में दिया होगे एक Higher Level को पास होते हैं अगर Higher Level को पास होगे तो Electron जाएंगे ही नहीं फिर आते है Lower Energy Level of Water Water से तो हम वापस Electron लेते हैं तो Water पो Electron जाते ही नहीं है और फिर आते है Higher Energy Level that is the NADP Plus तो अगें लिखा है Higher Energy Level तो Higher Energy Level नहीं वो Lower Energy Level है क्योंकि P700 से कहां जाते हैं NADP Plus के पास जाते हैं तो वो भी Lower Energy Level पर है तो हमारा First Option करेक्ट है Thank you तो हमार सुपर